नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल Technique Baaz के एक और शानदार वीडियो में। मेरा नाम है सियाराम और आज आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल के ज़रिए कैसे पता कर सकते हैं कि आपके नाम से आपके aadhar card पर कितने सिम एक्टिवेट है। यदि आपने उस सिम को एक्टिवेट नहीं किया है तो उसे आप कैसे ब्लॉक करवा सकते हैं, उसका रिपोर्ट कैसे करवा सकते हैं। दोस्तों, टेलीकॉम डिपार्टमेंट ने आपको एक सुविधा दी है, आपके एक वेबसाइट के ज़रिए आप ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप इसको सीखते हैं, क्योंकि आपके साथ यदि कुछ भी फ्रॉड होता है आपके नंबर के साथ तो आप ही पकड़े जाइएगा। तो इसलिए आप जान लीजिए कि aapke Naam par kitne sim activate है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के तरफ और उस वेबसाइट के तरफ जहां से हम पता कर सकते हैं कि हमारे नाम से कितने सिम एक्टिवेट हैं।
तो दोस्तों उस वेबसाइट पर हम आ चुके हैं और यहाँ पर जैसे ही आप वेबसाइट को खोलिएगा, ओपन कीजिएगा अपने किसी भी ब्राउज़र में, तो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल संख्या दर्ज करने का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर हम अपना मोबाइल संख्या दर्ज कर लेते हैं, उसके बाद आगे की प्रक्रिया आपको दिखाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स दर्ज करने के बाद आपके पास एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालकर वैलिडेट करना होगा। तो चलिए इंतज़ार करते हैं कब ओटीपी आता है, उसके बाद हम आपको यहाँ पर डालकर दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स ओटीपी आ गया है, देखिए यहाँ से हम कॉपी करेंगे और यहाँ पर हम उसे पेस्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं। तो ओटीपी पेस्ट कर देते हैं, उसके बाद वैलिडेट पर हम क्लिक करते हैं। तो देखिए मेरे नाम से मात्र एक ही सिम एक्टिवेट है, आपके एक से ज़्यादा होगा यदि, तो यहाँ पर अपना उस नंबर को यहाँ पर डालिएगा, ट्रैक पर कीजिएगा क्लिक, नेम ऑफ यूज़र का नाम यहाँ पर डाल दीजिएगा और यहाँ से यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर दिखा रहा है, जैसे यहाँ पर हमको ये करना है, इस पर मतलब इस पर हमें कुछ भी करना है, मतलब कि तो दोस्तों इस नंबर पर यदि हमें ये मान लीजिए हम नहीं चलाते हैं नंबर, हमको पता नहीं कि ये नंबर चल रहा है हमारे साथ, तो इसको क्या करेंगे कि फ्रेंड्स यहाँ पर दिस इज़ नॉट माई, मतलब हम नहीं हैं, ये हम इस सिम के धारक नहीं हैं, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे, नॉट रिक्वायर्ड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर रिपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर रिपोर्ट पर क्लिक कीजिएगा, फिर से एक ओटीपी आएगा और आप वेरीफाई कीजिएगा, आपका ये नंबर टेलीकॉम डिपार्टमेंट के नज़र में आ जाएगा और उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, ये जानकारी यदि अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। फ्रेंड्स, अभी ये जो सुविधा है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश राज्य के लिए है, बाकी राज्य के लिए ये अभी सुविधा नहीं है, लेकिन यहाँ पर सारे सुविधाएं यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।